इस तरह से भीया पवार जी कि अगर हम बात करते हैं तो वो लगातार इस यात्रा में चल रहे हैं आज बारिश थी बारिश में भी रुके नहीं है हमारे नेता राहूल जी नहीं रुखे तो हमारे रुखने का सवाल नहीं उठा जब नेता जी इतने बारीश में चल रहे है थंड का सामना कर रहे है तो हम कारे करता कैसे पिछे रहे सकते लेकिन कभी आपको भी कुछ प्रॉब्लम क्या फेस करना पड़ता है इस दोरान क्योंकि बारीज, धूप, थंडी, ऐसी काफी मौसम के सामना भी है, सडकों पर आप चल रहे हैं, तो कुछ कटनाईया भी आती है लेकिन रहूल जी टीशर्ट में चल रहे है, उनको देखने के आद में जो उस्वाlla है, पर हमें समझ में आता है, लीडर है, लीडर्शीप हमेशा सामने फ्रंड से होती है, रहुल जी वो कर रहे है, और सब में एक उर्जा जगा रहे है, आज कहिना कही उस्वाल हर जो भारत यात्रा खतम निगाद में घर जाने को मिलेंगा उसकी भी एक खुशी है कि जो इतना बड़ा प्रण रहुल जी ने लिया था वो संकल्प कहिना कई यहां पर आ जाके उसका एक क्या बूल सकते टपा पार होने वाला एक स्टेप खतम होनी वाली है तो खुशी की बात तो है ल और भी इस पर बहुत काम करना बागी है क्योंकि यह तो सिर्फ लोगों के साथ ने बात करते हुए लोगों में जो देश में माहुल है वो उनसे बात सुनना था लोगों की बात मन की बात तो रहुल जी करते निये लोगों की बात सुनते है और पूरे देश में जहां से कन् पर बहुत काम राहुल जी करेंगे तो जिस तरह से आपने सुना कि यह भाईया पवार जी थे यूद कॉंग्रेस नेता और इनकी लगातार इस यात्रा में चल रहा है आज जिस तरह से बारिश देखने को मिल रहेती सुबा सडकों पर बारिश के बीच भी इनके कदम जेते व लगातार आगे बढ़ रहते तो इसी तरह लोग राहुल गानी जी के साथ लगातार इस यात्रा में आगे बढ़ रहे हैं